हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Financial with gopi Krishna में आपका स्वागत है, जिसमें mutual fund एवं अदर्स फाइनेंशियल सेक्टर्स की बात आपके साथ हिंदी में होती है। आज हम चर्चा करेंगे कि एसआईपी आवश्यकता अनुसार। देखिए, पर्टिकुलर तो मैंने कई लोगों के एग्जाम्पल लेकर के बताए हैं कि इतने अमाउंट की एसआईपी करिए कितना फ़ायदा होगा, इतने अमाउंट की एसआईपी करिए कितना फ़ायदा होगा। लेकिन अपने यूट्यूब परिवार के कई लोगों ने कमेंट्स भी किया, हमको फ़ोन भी किया, व्हाट्सएप भी किया कि कुछ ऐसी चीज़ें बताइए कि जो हर एक व्यक्ति को आसानी से समझ में आ जाए और वो वीडियो हर एक कैटेगरी के लोगों के लिए हो, मिडिल क्लास के लिए भी हो, एच एन आई के लिए भी हो, लोअर क्लास के लिए भी हो। परसेंटेज के हिसाब से उसको अपने हिसाब से कैलकुलेट कर सकते हैं। और उसमें यह भी बताइए कि जैसे 10 साल, 15 साल, 20 साल, 25 साल का एग्जाम्पल लेते हैं, लेकिन उस पैसे को अगर मान लीजिए 15 साल बाद हमको 1 करोड़ रुपए मिलेंगे जा करके, तो उसकी आज के समय में क्या वैल्यू है, कितने पैसे हैं, और आगे हम लोग खुद कैलकुलेट कर लेंगे। अगर पूरा कैलकुलेशन करते तो वीडियो बहुत लंबे हो जाते, लेकिन फिर भी मेरा प्रयास होगा कि 3-4 वीडियो में ये सारी चीज़ें कवर कर ली जाएं। जब जब भी मुझे टाइम मिलेगा हम इसको जो है ले लिया करेंगे। तो हमने इसमें 4 चीज़ें ली हैं, टाइम पीरियड 4 लिए हैं। एसआईपी का टाइटल है, आज के वीडियो का टाइटल है एसआईपी आवश्यकता अनुसार, नीड बेस्ड एसआईपी जिसको बोलते हैं, एसआईपी आवश्यकता अनुसार। 4 समय लिए हमने इसमें, 15 साल, 20 साल, 25 साल, 30 साल। किसी व्यक्ति की उम्र मान लीजिए 45 साल है तो वो 15 साल अपनी एसआईपी चला सकता है। किसी की उम्र अगर मान लीजिए 40 साल है तो वो 20 साल के लिए चला सकता है। किसी की उम्र 35 साल है तो वो 25 साल चला सकता है। और जिसकी उम्र अभी 30 साल है, साल 2 साल ही नौकरी लगे हुए हुए या उन्होंने अपना जॉब शुरू किया है, तो वो 30 साल के लिए अपनी एसआईपी बड़ी आसानी से चला सकते हैं। देखिए, 3 तरह के इन्वेस्टर्स भी होते हैं जो 3 तरह के रिटर्न्स पे विश्वास करते हैं। एक तो एग्रेसिव, दूसरे कंजर्वेट, कंजर्वेटिव और तीसरे मॉडरेट। तो जो एग्रेसिव हैं उनका रिटर्न मैंने 15% ही लिया है, 15% से ज़्यादा नहीं लिया। रिटर्न हमेशा एज्यूम करने चाहिए जो रियलिस्टिक हो, जो आ सके वाकई वाकई में। ये नहीं कि 25% मान लिया जाए। आज के समय में जो है, जैसे आप किसी भी फंड कैटेगरी का फंड्स उठाइए, 20% 25%, किसी में 30% तक के भी रिटर्न आ रहे होंगे, लेकिन वो जो है रियलिस्टिक रिटर्न नहीं है, वो हर समय नहीं आएंगे। इस समय सेंसेक्स इंडेक्स आपके सारे बढ़े हुए हैं, इसलिए ऐसा दिखता है।
तो रिटर्न की कैटेगरी मैंने तीन दिए और अमाउंट मैंने पाँच करोड़ रुपए लिए हैं कि पाँच करोड़ रुपए चाहिए पंद्रह साल बाद, बीस साल बाद, पच्चीस साल बाद, तीस साल बाद। तो उसकी आज के समय में क्या वैल्यू होगी? एक चार्ट देखिए हमारा आ रहा होगा, डिस्प्ले हो रहा शुरुआत से ही। हमने टीम को बोला, उसमें पूरे कैलकुलेशन भी मैंने बताए हैं कि कैसे होगा। देखिए सबसे ऊपर मैंने दिखाया है, टाइम दिखाया है, उसके बाद रिटर्न, रेट ऑफ रिटर्न ग्यारह परसेंट, तेरह परसेंट और पंद्रह परसेंट। जो लोग बिल्कुल कंजर्वेटिव टाइप के हैं, यानी ज़्यादा उनको दस परसेंट, ग्यारह परसेंट, यानी कि बैंक एफ डी आर से अच्छे रिटर्न मिल जाए चलेगा, तो उनके लिए ग्यारह परसेंट लिया है। जो मॉडरेट रिटर्न चाहते हैं उनके लिए मैंने तेरह परसेंट लिया, और जो एग्रेसिव यानी रिस्क लेने की कैपेसिटी में उनके लिए मैंने पंद्रह परसेंट का रिटर्न एज्यूम किया है। लेकिन इसमें अगर मान लीजिए इंडस्ट्री या उस कैटेगरी का फंड पंद्रह परसेंट रिटर्न दे रहा है तो जिनके एज्यूम ग्यारह परसेंट के हैं उनको भी पंद्रह परसेंट ही मिलेगा। ऐसा नहीं कि उनको जो है ग्यारह परसेंट मिले, इस कंफ्यूजन में मत रहिए, आपको भी पंद्रह परसेंट ही मिलेगा। तो अगर एस आई पी की जाए पंद्रह साल के लिए, पंद्रह साल बाद जो है पाँच करोड़ रुपए चाहिए, तो इसके लिए अगर ग्यारह परसेंट के हिसाब से कोई चाहता है, देखिए इसमें एक चीज़ बिल्कुल स्पष्ट होगी कि जितना लॉन्ग टर्म आप निवेश करेंगे उतना कम पैसा आपको निवेश करना होगा, रिटर्न आपके पास उतने ज़्यादा आएंगे। mutual fund ये कहता है कि यहाँ टाइम ज़्यादा दीजिए, निवेश चाहे भले ही कम करिए। अगर सबसे पहले हम मान के चलते पंद्रह परसेंट के हिसाब रिटर्न दे रहा फंड, हमारा पंद्रह परसेंट के रिटर्न दे रहा और सात परसेंट इन्फ्लेशन रेट है, महंगाई दर सात परसेंट है, तो पाँच करोड़ रुपए की वैल्यू पंद्रह साल बाद क्या होगी, आज की कितनी वाली, जो हमको पंद्रह साल बाद पाँच करोड़ रुपए मिल रहे हैं, आज उसकी वैल्यू आज के समय कितनी है, या बीस साल बाद जो मिलेंगे उसकी आज के समय क्या वैल्यू है, पच्चीस साल बाद जो मिलेंगे पाँच करोड़ उसकी आज के समय क्या वैल्यू है, और तीस साल बाद जो हमको मिलेंगे उसकी आज की वैल्यू क्या है। तो देखिए हम सभी कैलकुलेशन तो नहीं बताएंगे, सिर्फ लास्ट वाला बता रहे हैं कि जिनकी उम्र तीस साल है, पूरा चार्ट लगा है, आप उसके हिसाब से भी देख सकते हैं। जिसकी उम्र तीस साल है, तीस साल बाद जो पाँच करोड़ रुपए उस समय मिलेंगे, सात परसेंट महंगाई दर के हिसाब से उसकी वैल्यू आज के समय में छियानवे लाख बयासी हज़ार तेईस रुपये है। यानी कि जितना काम हमारा आज के समय में छियानवे लाख बयासी हज़ार तेईस रुपये में हो रहा है, तीस साल बाद मेरे पास पाँच करोड़ रुपए होंगे तो वही काम होगा।
तो इसके लिए पाँच करोड़ रुपए के लिए या छियानवे लाख रुपए के लिए हमको कितना निवेश करना होगा? जो लोग ग्यारह परसेंट के हिसाब चाह रहे हैं, रिटर्न मान रहे हैं, उनको उन्नीस हज़ार सात सौ छिहत्तर रुपये की एक एस आई पी शुरू कर देनी होगी और तेरह परसेंट के हिसाब से तेरह हज़ार दो सौ बानवे रुपये की, पंद्रह परसेंट के हिसाब से आठ हज़ार आठ सौ अठहत्तर रुपये की एक एस आई पी शुरू कर देनी होगी। अब जिन लोगों की उम्र अभी कम है और इनकम उनकी कम है, उनके पास मंथली सैलरी जो है या मंथली इनकम जो है तीस हज़ार चालीस हज़ार रुपये आ रही है, तो वो उसी हिसाब से अपने गोल सेट कर सकते हैं। आपको आपके गोल बड़ी आसानी से पूरे हो जाएंगे। तो आज का वीडियो, अगर हमको हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हो, इसको ज़्यादा से ज़्यादा देखें, दूसरे लोगों तक शेयर करें, कमेंट्स करें। कमेंट्स करने से ही हमको अच्छे वीडियो बनाने की प्रेरणा मिलती है। जिन लोगों ने हमारे YouTube channel financial with gopi Krishna को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, अवश्य सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।